सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका Gurujiworldexamstudy platform में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे भारत के भूगोल से रिलेटेड भारत की भौगोलिक स्थिति और सीमाओं के बारे में। दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। पहला प्रश्न लेते हैं दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया था? तो दोस्तों यहाँ पे भाषा पूछी गई है, इंडिया शब्द किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन देख लेते हैं आपका ऑप्शन है उर्दू भाषा का, ग्रीक भाषा का, फारसी भाषा का या फिर अरबी भाषा का। तो दोस्तों अगर इंडिया शब्द की बात की जाए तो ये आपका एक ग्रीक भाषा का शब्द है। बी आंसर को लॉक करेंगे हम लोग। पूरी जानकारी ले लेते हैं दोस्तों। ये शब्द जो है यूनानी यानी कि ग्रीक लैटिन भाषा के द्वारा दिया गया है, क्योंकि यूनानी लोग जो थे वो सिंधु नदी को इंडस नदी के नाम से जानते थे, इंडस नदी कहते थे सिंधु नदी को यूनानी लोग, और जिस स्थान पर इंडस नदी बहती थी उसे ही इंडिया कहा जाने लगा। तो दोस्तों इंडिया आपका एक ग्रीक भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? भारत की स्थिति पूछी गई है कि किस गोलार्ध में स्थित है भारत। ऑप्शन में दिया हुआ है उत्तर पूर्वी गोलार्ध, दक्षिण और पूर्वी गोलार्ध, उत्तर और पश्चिमी गोलार्ध या फिर उत्तर और दक्षिणी गोलार्ध। सही आंसर की बात करें तो दोस्तों आपका भारत देश जो है ये उत्तर और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। डिटेल जान लेते हैं हम लोग। भारत दक्षिण एशिया में स्थित भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश है, जो कि पूर्ण रूप से आपका उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है आपका, आकार की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में आकार की दृष्टि से कौन सा स्थान है? सही आंसर की बात करें तो दोस्तों सही आंसर आपका यहाँ पे तीसरा हो जाएगा। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। सी आंसर यहाँ पे आपका सही है। सातवां स्थान है भारत का। डिटेल की बात करें दोस्तों तो डिटेल जान लेते हैं। भारत भौगोलिक दृष्टि से विश्व में सातवां सबसे बड़ा देश है और अगर जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो भारत का स्थान दूसरा है। तो दोस्तों आपका आकार की दृष्टि से सातवां स्थान है भारत का और जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा स्थान है। वहीं अगर दोस्तों अगर आपसे पूछा जाता है प्रश्न में जनसंख्या की दृष्टि से पहला स्थान किस देश का है तो वो चीन का है और आकार की दृष्टि से आपका रूस नंबर एक पर है। भौगोलिक दृष्टि से रूस का पहले नंबर पे स्थान है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश आपका रूस है।
नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न हमारा। अगला प्रश्न है, भारत में कितने राज्य समुद्र तट रेखा में हैं? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कितने राज्य ऐसे हैं जिनकी तटरेखा समुद्र से लगती है। तो भारत में आपके कुल नौ राज्य ऐसे हैं जिनकी तटरेखा समुद्र से लगती है। पूरी जानकारी ले लेते हैं। कुल नौ राज्य हैं जिनके नाम हैं आपके गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। ये ऐसे नौ राज्य हैं जो समुद्र से सीमा लगाते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों चार केंद्र शासित प्रदेश भी हैं जिनकी सीमा समुद्र से लगती है। उनके नाम है पुडुचेरी, लक्षद्वीप, दमन और दीव और अंडमान और निकोबार। तो दोस्तों ये ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा आपकी समुद्र से लगती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत अवस्थित है। तो दोस्तों यहाँ पे आपसे भारत की स्थिति पूछी जा रही है। भारत किस अक्षांश और देशांतर में स्थित है? तो दोस्तों अगर बात करें अक्षांश और देशांतर की, तो ये ग्लोब पर खींची गई काल्पनिक रेखाओं को अक्षांश और देशांतर रेखाएं कहते हैं। वहीं अक्षांश रेखा आपकी भूमध्य रेखा पर खींची गई काल्पनिक रेखा होती है और देशांतर रेखा आपकी पूर्वी से पश्चिमी ध्रुव पर खींची गई काल्पनिक रेखा होती है। यहाँ पर अगर सही आंसर की बात करें तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। डिटेल जान लेते हैं इसके बारे में हम लोग। भारत की निरपेक्ष अवस्थिति जो है ये आपकी आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व देशांतर के मध्य है। तो दोस्तों ये स्थिति है भारत की। वहीं अगर दोस्तों इसकी उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई की बात करें तो आपकी 3214 किलोमीटर इसकी उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई है और पूर्व से पश्चिम तक की चौड़ाई की बात करें तो 2933 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। स्थलीय सीमा अगर पूछी जाती है आपसे तो 15,200 किलोमीटर इसकी स्थलीय सीमा है और 7,516.6 किलोमीटर इसकी समुद्र तट की लंबाई है। तो दोस्तों ये डेटा भी याद रखना ज़रूरी है, एग्जाम में कभी-कभी आपका डेटा से रिलेटेड प्रश्न भी आ जाता है, तो इन डेटा को ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों लेते हैं हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा क्या है? तो दोस्तों अगर भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा की बात करें, ऑप्शन में दिया हुआ है छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश, सात डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश या फिर छः डिग्री आठ मिनट उत्तरी अक्षांश। सही आंसर की बात करें तो दोस्तों आपका सी आंसर को हम लोग लॉक करेंगे। आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर भारत की दक्षिणी सीमा है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, आठ डिग्री चार मिनट पर भारत की दक्षिणी सीमा स्थित है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का प्रमाणिक समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है। तो दोस्तों अगर प्रमाणिक समय की बात की जाए तो यह आपका कहाँ पर स्थित है? अगर बात करें ऑप्शन की, दिल्ली के समीप, कोलकाता के समीप, इलाहाबाद के समीप या फिर भोपाल के समीप। तो दोस्तों अगर प्रमाणिक समय यानी कि मानक समय की बात की जाए तो यह इलाहाबाद के समीप नैनी के पास स्थित है। पूरी डिटेल जान लेते हैं हम लोग। सबसे पहले जानते हैं मानक समय किसे कहते हैं। मानक समय वह समय होता है जो किसी देश या विस्तृत भूभाग के लोगों के द्वारा स्वीकृत किया जाता है, इसे ही हम लोग मानक समय कहते हैं। वहीं अगर हम लोग जीएमटी की बात की जाए तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका ग्रीनविच मीन टाइम और इसका निर्धारण जो है इंग्लैंड के ग्रीनविच स्थित ऑब्जर्वेटरी से किया जाता है। भारत में दोस्तों बयासी पॉइंट पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर जो कि इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है, इसी को मानक समय माना गया है। तो दोस्तों इसको ध्यान रखिएगा, इलाहाबाद के निकट नैनी से गुजरती है, इसी को हम लोग मानक समय मानते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना अंतर है? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है ग्रीनविच मीन टाइम यानी जीएमटी और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम यानी भारत का मानक समय, इसके बीच कितना अंतर है? ऑप्शन की बात करें तो पाँच घंटे दस मिनट, दूसरा ऑप्शन है पाँच घंटे बीस मिनट, तीसरा ऑप्शन है पाँच घंटे तीस मिनट या फिर चौथा ऑप्शन है पाँच घंटे चालीस मिनट। तो दोस्तों अगर सही आंसर की बात करें तो सी को हम लोग यहाँ पे लॉक करेंगे। पाँच घंटे तीस मिनट का आपका अंतर है यहाँ पे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में। डिटेल जान लेते हैं। डिटेल में आपका भारतीय मानक समय जो है वो ग्रीनविच मीन टाइम से करीब साढ़े पाँच घंटा आगे है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों? इसका मतलब ये हुआ, अगर भारत में शाम के छः बज रहे होंगे तो आपका लंदन में उस वक्त के दोपहर के साढ़े बारह बज रहे होंगे। तो दोस्तों आपका भारतीय स्टैंडर्ड टाइम जो है वो जीएमटी से साढ़े पाँच घंटा आगे है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? यानी यहाँ पे पूछा गया है भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का कितना परसेंट है। तो अगर विश्व के क्षेत्रफल से भारत के क्षेत्रफल की बात की जाए तो भारत का क्षेत्रफल आपका 2.4 परसेंट है। विश्व के भौगोलिक क्षेत्रफल का मात्र 2.4 परसेंट आपका भारत का क्षेत्रफल है। पूरी जानकारी ले लेते हैं दोस्तों। भारत का कुल क्षेत्रफल जो है वो आपका बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है। ये डेटा दोस्तों आपका एग्जाम में पूछ लिया जाता है तो इसको आप लोग याद कर सकते हैं। यह क्षेत्रफल जो है वो आपका 2.4 परसेंट है मात्र, विश्व के क्षेत्रफल का मात्र 2.4 परसेंट है। तो दोस्तों इसको ध्यान रखिएगा आप लोग।
अगला प्रश्न है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो दोस्तों भारत के क्षेत्रफल की बात की जाए तो भारत का कुल क्षेत्रफल आपका बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। तो सी आंसर को यहाँ पर लॉक करेंगे हम लोग, सी आंसर सही है आपका। देख सकते हैं आप लोग वर्तमान समय में भारत का जो क्षेत्रफल है ये आपका बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। वहीं उत्तर से दक्षिण की दिशा में भारत की कुल लंबाई तीन हजार पचपन किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई इसकी दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग है जिसे कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है भारतीय उपमहाद्वीप जिस विशाल भूखंड पर स्थित है उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्या उसे हम लोग जुरेसिक भूखंड कहते हैं, आर्यवर्त कहते हैं, इंडियाना कहते हैं या फिर गोंडवाना लैंड कहते हैं? तो दोस्तों सही आंसर की बात करें तो डी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग, गोंडवाना लैंड के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों गोंडवाना महाद्वीप जो है इसका नाम एडवर्ड स्वेस ने भारत के गोंडवाना क्षेत्र के नाम पर रखा था। तो इसका नाम किसके द्वारा रखा गया था? एडवर्ड स्वेस के द्वारा रखा गया था। और दोस्तों गोंडवाना भूभाग जो है आज के समस्त दक्षिणी गोलार्ध के अलावा भारतीय उपमहाद्वीप और अरब प्रायद्वीप जो वर्तमान में उत्तरी गोलार्ध में है उसका उद्गम स्थल भी है। तो दोस्तों ये आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए दोस्तों, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तट रेखा सबसे लंबी है? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कौन सा ऐसा राज्य है जो सबसे लंबी तट रेखा वाला है? क्या वो महाराष्ट्र है, केरल है, गुजरात है या फिर पश्चिम बंगाल है? तो दोस्तों अगर सही आंसर की बात करें तो सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। गुजरात एक ऐसा राज्य है जिसकी तटरेखा सबसे लंबी है। इसकी लंबाई दोस्तों 1214 किलोमीटर है। वहीं अगर अन्य समुद्री तटीय राज्यों की बात करें तो कुल नौ राज्य हैं जो समुद्र से सीमा लगाते हैं और चार केंद्र शासित प्रदेश हैं जो आपकी समुद्र से सीमा लगाते हैं। अगला प्रश्न है देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो अगर कर्क रेखा की बात की जाए तो ये भारत में कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें कि आपका ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात या फिर झारखंड। तो उत्तर प्रदेश से होकर नहीं गुजरती है, बाकी इन तीनों राज्यों से होकर गुजरती है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग दोस्तों आठ राज्य जिसमें कि मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात से होकर कर्क रेखा गुजरती है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, निम्न नगरों में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो दोस्तों अगर बात की जाए कर्क रेखा के उत्तर में तो ऑप्शन ए को हम लोग यहाँ पे लॉक करेंगे। मणिपुर एक ऐसा राज्य है जो कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है।
यहाँ पे स्थिति की बात की गई है दोस्तों, ये आपकी कर्क रेखा है जो कि आठ राज्यों से होकर गुजरती है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर अवस्थित है? यानी यहाँ पे आपसे पूछा गया है कौन सा ऐसा नगर है जो सबसे करीब स्थित है कर्क रेखा के। तो दोस्तों सबसे करीब की बात की जाए तो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे अगरतला, गांधीनगर, जबलपुर या फिर उज्जैन। तो सबसे करीब यहाँ पे अगरतला है, ए ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला, जो कि आपके कर्क रेखा के सबसे निकटतम है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, कर्क रेखा रांची से होकर गुजरती है, झारखंड के रांची से होकर गुजरती है। और त्रिपुरा की राजधानी अगरतला जो है वो कर्क रेखा के सबसे नज़दीकी शहर है। नेक्स्ट है देखिए दोस्तों, कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो दोस्तों अक्षांश रेखा की बात की जाए तो कर्क रेखा जो है ये आपकी भूमध्य रेखा से होकर गुजरती है और ये भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है। अभी आपको चित्र में दिखाया गया था, ये भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है। यहाँ पे देख सकते हैं 23 से 32 डिग्री उत्तरी अक्षांश कर्क रेखा मध्य प्रदेश के रायसेन, विदिशा, सागर, दमोह, कटनी, उमरिया, शहडोल और जबलपुर जिलों से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो दोस्तों राज्यों की गिनती याद रखना जरूरी है आपको। कर्क रेखा जो है कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। आठ राज्य कौन कौन से हैं आपके? मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। इन राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? Indira col, Calimere point, Indira point या फिर नरीमन पॉइंट। तो दक्षिणतम बिंदु की बात की जाए तो इंदिरा के दक्षिणतम बिंदु को इंदिरा पॉइंट के नाम से जाना जाता है। डिटेल की बात करें दोस्तों तो भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु आपका इंदिरा पॉइंट है और ये आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अंतर्गत निकोबार जिला और ग्रेट निकोबार के अधीन आता है। तो इस बात को दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, डकन पास किसके बीच स्थित है? तो दोस्तों अगर डकन पास की बात की जाए तो ऑप्शन में दिया हुआ है पहला ऑप्शन उत्तरी अंडमान एवं मध्य अंडमान के बीच, या फिर दक्षिणी अंडमान और मध्य अंडमान के बीच, दक्षिणी अंडमान और छोटा अंडमान के बीच, या फिर कार निकोबार और छोटा निकोबार के बीच। तो दोस्तों डकन पास जो है ये आपका दक्षिणी अंडमान और छोटा अंडमान के बीच स्थित है। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। पूरी जानकारी ले लेते हैं दोस्तों। डकन जलसंधि जो है ये आपकी भारत के अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रटलैंड द्वीप को छोटा अंडमान द्वीप से अलग करने वाली एक जल संधि है। तो दोस्तों इसका नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों आपका श्रीलंका को भारत से पृथक करती है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है श्रीलंका को भारत से कौन सी जल संधि पृथक करती है? क्या वो ग्रेट चैनल है, आठ डिग्री चैनल है, पाक जल संधि है या फिर दस डिग्री चैनल है? तो दोस्तों अगर श्रीलंका की बात की जाए तो पाक जल संधि जो है ये श्रीलंका को भारत से अलग करती है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों पाक जल संधि ये भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के उत्तरी प्रांत के जाफना जिले के बीच स्थित एक जल संधि है। यह जल संधि पूर्वोत्तर में पाक खाड़ी को दक्षिण पश्चिम में मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी पाक जल संधि जो है ये भारत को श्रीलंका से अलग करती है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है भारत और चीन के बीच जो सीमा बनाती है रेखा उसे क्या कहते हैं? क्या उसे रेडक्लिफ रेखा कहते हैं, मैकमोहन रेखा कहते हैं, डूरंड रेखा कहते हैं या फिर स्टेटफोर्ड रेखा कहते हैं? तो दोस्तों अगर भारत और चीन के बीच की रेखा की बात करें तो मैकमोहन रेखा के नाम से जाना जाता है इसको। पूरी डिटेल की बात करें तो डिटेल जान लेते हैं। मैकमोहन रेखा जो है ये पूर्वी हिमालय क्षेत्र से चीन के अधिकृत भाग और भारत अधिकृत क्षेत्रों के बीच की सीमा चिन्हित करती है। यही सीमा रेखा दोस्तों उन्नीस सौ बासठ के भारत और चीन युद्ध का केंद्र और कारण भी थी। यह क्षेत्र दोस्तों अत्यधिक ऊंचाई का क्षेत्र पर्वतीय स्थान है जो कि मानचित्र में लाल रंग से दर्शाया जाता है। तो दोस्तों मैकमोहन रेखा ये भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है? तो दोस्तों यहाँ पे आपसे क्या पूछा जा रहा है, भारत और पाकिस्तान के बीच की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा का नाम पूछा जा रहा है आपसे। तो भारत और पाकिस्तान के बीच की अंतर्राष्ट्रीय सीमा को रेडक्लिफ लाइन के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे लॉक करेंगे हम लोग, सी ऑप्शन आपका सही है। रेडक्लिफ लाइन के बारे में जान लेते हैं। रेडक्लिफ रेखा जो है दोस्तों ये 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच बनाई गई एक रेखा थी, जिसको सिरिल रेडक्लिफ की अध्यक्षता में सीमा आयोग के द्वारा रेखा का निर्धारण किया गया था। तो दोस्तों रेडक्लिफ रेखा ये किसके द्वारा बनाई गई थी? सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा बनाई गई थी। इन्हीं के नाम पर इसका नाम रेडक्लिफ रेखा पड़ा था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है भारत की किस देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है। तो दोस्तों सही ऑप्शन की बात करें तो डी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग। श्रीलंका एक ऐसा देश है जिसके साथ भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगाता है। अगर बात करें दोस्तों, भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा उत्तर में चीन, भूटान और नेपाल, म्यांमार सुदूर पूर्व में और बांग्लादेश पूर्व में इन देशों के साथ लगाता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों है आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समुद्र तटीय सीमा सबसे छोटी है? तो दोस्तों अगर बात करें सबसे छोटी समुद्र तटीय सीमा वाले राज्य की, तो क्या वो गोवा है, केरल है, उड़ीसा है या फिर पश्चिम बंगाल है? तो दोस्तों आंसर आपका सही हो जाएगा यहाँ पे गोवा एक ऐसा राज्य है जिसकी समुद्र तटीय सीमा रेखा सबसे कम है, 101 किलोमीटर है। वहीं अगर दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए समुद्र तटीय रेखा वाले राज्य कौन-कौन से हैं, तो ये आपके राज्य हैं जो समुद्र तटीय रेखा वाले हैं और चार केंद्र शासित प्रदेश हैं जो समुद्र तट से सीमा लगाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत की किस देश के साथ लगती है? दोस्तों पूछा जा रहा है यहाँ पे भारत अपनी सबसे कम सीमा किस देश के साथ साझा करता है? क्या वो पाकिस्तान है, नेपाल है, म्यांमार है या फिर अफगानिस्तान है? तो दोस्तों सही आंसर की बात करें तो डी ऑप्शन को हम लोग लॉक करेंगे यहाँ पे। भारत अपनी अफगानिस्तान के साथ सबसे कम सीमा साझा करता है, कुल 106 किलोमीटर की सीमा है जो भारत अफगानिस्तान के साथ साझा करता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है? तो दोस्तों अगर पूछा जाए आपसे कौन सा देश है जिसके साथ भारत अपनी सबसे ज़्यादा सीमा शेयर करता है, क्या वो नेपाल है, पाकिस्तान है, चीन है या फिर बांग्लादेश है? सही आंसर दोस्तों डी हो जाएगा यहाँ पे। बांग्लादेश एक ऐसा देश है जो आपकी सबसे ज़्यादा सीमा शेयर करता है भारत के साथ। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, भारत की स्थलीय सीमा कुछ इस प्रकार है। बांग्लादेश के साथ चार हज़ार छियानबे पॉइंट सात किलोमीटर, उसके बाद चीन के साथ, फिर पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और सबसे कम जो है वो अफगानिस्तान के साथ। नेक्स्ट है दोस्तों आपका भारत का पूर्वी समुद्री तट किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों अगर बात करें भारत के पूर्वी समुद्री तट की, तो इसको क्या हम लोग घीघा तट कहते हैं, कोरमंडल तट कहते हैं, कोंकण तट कहते हैं या फिर मालाबार तट कहते हैं? सही आंसर की बात करें तो दोस्तों कोरमंडल तट जो है उसको भारत का पूर्वी समुद्री तट के नाम से जाना जाता है। सही आंसर बी हो जाएगा आपका यहाँ पे।
यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, पूर्वी तटीय मैदानी क्षेत्र दक्षिण भारत में पूर्वी घाट यानी कि कोरमंडल तट और बंगाल की खाड़ी के बीच फैले लंबे समतल क्षेत्र को कहा जाता है। नेक्स्ट है देखिए दोस्तों आपका प्रश्न, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? तो दोस्तों कोंकण तट के बारे में पूछा गया है, क्या वो गोवा से कोच्चि तक है, गोवा से दीव तक है, गोवा से दमन तक है या फिर गोवा से मुंबई तक है? तो दोस्तों सही ऑप्शन की बात करें तो सी आंसर को हम लोग लॉक करेंगे। कोंकण तट जो है ये आपका गोवा से दमन तक विस्तृत है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, कोंकण अथवा कोंकण तट जो है ये भारत के पश्चिमी तट का पर्वतीय अनुभाग है। यह 720 किलोमीटर लंबा समुद्र तट है जो कि कोंकण में महाराष्ट्र और गोवा के तटीय जिले इसके अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? ऑप्शन दिया हुआ है मध्य प्रदेश, असम, उत्तर प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश। तो सही आंसर की बात करें तो दोस्तों उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जो अपनी सीमा सर्वाधिक राज्यों के साथ शेयर करता है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश एकमात्र ऐसा राज्य है जिसकी सीमा अधिकतम राज्यों के साथ स्पर्श करती है। कुल नौ राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके साथ उत्तर प्रदेश अपनी सीमा साझा करता है। नेक्स्ट है दोस्तों अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश का नाम पूछा गया है, कौन सा नहीं है इनमें से? तो त्रिपुरा एक राज्य है, ये केंद्र शासित प्रदेश नहीं है। बाकी आपके तीन जो हैं यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश हैं। वर्तमान में दोस्तों कुल आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके नाम दिए हुए हैं आपको यहाँ पे, अंडमान और निकोबार, चंडीगढ़, दादर नागर हवेली और दमन और दीव। ये दोनों दोस्तों पहले अलग-अलग थे लेकिन इनका अभी एक में ही विलय कर दिया गया है। अगला है दिल्ली, पुडुचेरी, लक्षद्वीप, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। वहीं अगर जम्मू कश्मीर और लद्दाख की बात की जाए तो वर्ष 2019 में जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद इनका गठन किया गया है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है। तो ये आपके नए बनाए गए हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, संघ शासित प्रदेश दादर और नागर हवेली भारत में निम्न में से किन राज्यों के बीच स्थित है? तो दोस्तों यहाँ पे दादर और नागर हवेली की स्थिति पूछी गई है कि वो किन राज्यों के बीच स्थित है। सही आंसर की बात करें तो आपका गुजरात और महाराष्ट्र के बीच आपका दादर और नागर हवेली स्थित है। ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। गुजरात और महाराष्ट्र के बीच आपका दादर और नागर हवेली केंद्र शासित प्रदेश स्थित है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, दादर और नागर हवेली का क्षेत्र जो है ये चार सौ इक्यानवे वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। यह दक्षिण महाराष्ट्र और उत्तर गुजरात के बीच एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसे 2 अगस्त उन्नीस को पुर्तगाली शासकों से स्वतंत्रता मिली थी। तो दोस्तों ये भी आपका इम्पोर्टेंट हो सकता है किन शासकों के द्वारा इसकी स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी, तो पुर्तगाली शासकों के द्वारा इसकी स्वतंत्रता मिली थी। नेक्स्ट है दोस्तों पोर्ट ब्लेयर स्थित है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे पोर्ट ब्लेयर है क्या, तो ये आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। और ये कहाँ स्थित है? क्या वो उत्तरी अंडमान में स्थित है, दक्षिणी अंडमान में स्थित है, मध्य अंडमान में स्थित है या फिर छोटा अंडमान में स्थित है? तो दोस्तों पोर्ट ब्लेयर की बात करें तो यह दक्षिणी अंडमान में स्थित है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पोर्ट ब्लेयर ये आपका भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। यह ऐतिहासिक नगर दक्षिणी अंडमान द्वीप पर स्थित है और प्रशासनिक दृष्टि से दक्षिण अंडमान जिले में आता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किसने किया था? तो दोस्तों अगर भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा की बात करें तो ये आपके रेडक्लिफ लाइन यानी रेडक्लिफ रेखा के नाम से जानी जाती है और इसका निर्धारण जो किया था ये आपका सर सिरिल जॉन रेडक्लिफ के द्वारा किया गया था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ये आपका सही हो जाएगा। सर सिरिल जॉन रेडक्लिफ के द्वारा भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किया गया था। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, भारत और पाकिस्तान की जो सीमा रेखा है वह रेडक्लिफ लाइन के नाम से जानी जाती है, जो कि ब्रिटिश वकील सर सिरिल रेडक्लिफ के नाम से प्रेरित है, क्योंकि उन्होंने ही दोनों देश की सीमा का निर्धारण किया था। नेक्स्ट है दोस्तों आपका, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? ऑप्शन दिया हुआ है आपको मिजोरम, मेघालय, पश्चिम बंगाल या फिर त्रिपुरा। तो कौन सा ऐसा राज्य है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? तो दोस्तों सही आंसर की बात करें तो डी ऑप्शन को लॉक करेंगे हम लोग, डी ऑप्शन सही होगा। त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। डिटेल की बात करें दोस्तों तो डिटेल जान लेते हैं। त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। बांग्लादेश त्रिपुरा को उत्तर, दक्षिण और पश्चिम ओर से घेरे हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों त्रिपुरा जो है वो पूर्वी छोर से भारत के ही राज्य असम और मिजोरम के साथ सीमाएं लगाता है। तो दोस्तों त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है। नेक्स्ट है दोस्तों डूरंड लाइन निम्नलिखित में से कौन से देशों के बीच की सीमा रेखा है? तो दोस्तों अगर डूरंड रेखा की बात की जाए तो क्या वो भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की रेखा है, भारत और चीन के बीच की रेखा है या फिर संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और मैक्सिको के बीच की रेखा है? तो सही आंसर की बात करें तो दोस्तों डूरंड रेखा जो है ये आपकी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की अंतर्राष्ट्रीय रेखा है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग पूरा आंसर।
डूरंड रेखा को अठारह सौ तिरानवे में हिंदू कुश क्षेत्र में स्थापित किया गया था। यह अफ़गानिस्तान और ब्रिटिश भारत के बीच आदिवासी भूमि से होकर गुजरती थी। आधुनिक समय में इसने अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की सीमा को चिन्हित किया हुआ है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका, पाकिस्तान की सीमाओं से लगे हुए भारत के कौन-कौन से राज्य हैं? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जो पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करते हैं। तो भारत के कुल चार ऐसे राज्य हैं जो पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करते हैं, जिनमें कि आपका गुजरात है, जम्मू कश्मीर है, पंजाब है और राजस्थान है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। चार राज्य हैं जो पाकिस्तान के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आपका, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन सबसे बड़े राज्य कौन से हैं? तो अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात की जाए तो भारत के तीन सबसे बड़े राज्यों के नाम हैं। नंबर एक पे राजस्थान है आपका, नंबर दो पे मध्य प्रदेश है और नंबर तीन पे महाराष्ट्र है। यहाँ पे सही आंसर की बात करें तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश और उसके बाद महाराष्ट्र आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़े राज्य हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, सबसे बड़े राज्य में राजस्थान पहले नंबर पे है, फिर मध्य प्रदेश और उसके बाद महाराष्ट्र। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों है आपकी स्क्रीन पर, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्य की सात बहनों यानी कि सेवन सिस्टर का भाग नहीं है? तो दोस्तों सेवन सिस्टर की बात करें तो सात ऐसे राज्य हैं जिनको सेवन सिस्टर्स के नाम पे जाना जाता है और यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे कौन सा ऐसा राज्य है जो इन राज्यों में नहीं आता है। तो दोस्तों ऑप्शन की बात करें तो मेघालय, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश या फिर त्रिपुरा। सही ऑप्शन हो जाएगा बी। बी को लॉक करेंगे हम लोग। पश्चिम बंगाल है, ये सेवन सिस्टर्स में नहीं आता है। कौन कौन से राज्य आते हैं आइए देख लेते हैं। उत्तर पूर्व भारत को इनके एक दूसरे पर परस्पर निर्भरता के कारण इनको सेवन सिस्टर यानी सात बहनों की भूमि के रूप में जाना जाता है। इनमें कौन कौन से राज्य हैं दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश है, असम है, मेघालय है, मणिपुर है, मिजोरम है, नागालैंड है और त्रिपुरा है। इन्हीं को सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सर्वाधिक है? तो दोस्तों सर्वाधिक तटरेखा की बात की जाए तो क्या वो गुजरात है, महाराष्ट्र है, केरल है या फिर तमिलनाडु है? तो दोस्तों गुजरात एक ऐसा राज्य है जिसकी सबसे ज़्यादा तटरेखा है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, गुजरात की 1214.7 किलोमीटर लंबी समुद्र तटरेखा है, जो देश की कुल मुख्य भूमि की तट का लगभग 23 परसेंट है। यह सबसे लंबी मुख्य भूमि के किनारे वाला राज्य है। तो गुजरात की तटरेखा आपकी सबसे लंबी है।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आज का अंतिम प्रश्न है हमारा, आंध्र प्रदेश का गठन कब किया गया था? तो अगर आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो भाषाई आधार पर गठित किया गया पहला राज्य आपका जो है भारत में वो आंध्र प्रदेश है और इसका गठन आपका वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। सही आंसर बी हो जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश को भाषाई आधार पर गठित करने वाला पहला राज्य बनाया गया था। तो दोस्तों आंध्र प्रदेश आपका उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ था। तो दोस्तों ये था हमारा छोटा सा वीडियो, I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.